एपिसोड सिक्स के स्टार्टिंग में मिस डाजुन और मिस निकी बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ बोलती हैं, एडन तुम जे को तो जानते हो ना? एडन बोलता है वही जे ना जो बहुत बड़ा पियानिस्ट और म्यूजिक डायरेक्टर है। मिस डाजुन बोलती है हाँ वही जे जो मिदास जे स्टूडियो का एयर है, वो तुम्हें अपने नए प्रोडक्शन में as a main lead cast करना चाहता है। एडन बोलता है इतना बड़ा पर्सनैलिटी मुझे क्यों कास्ट करना चाहता है? मिस निक्की बोलती है शायद उसको तुम में पोटेंशियल नजर आ गया होगा इसलिए, और वैसे भी हमारी कंपनी ने तुम्हें बहुत अच्छे से ट्रेन किया है और तुम्हारे अंदर टैलेंट भी बहुत ज्यादा है, शायद इसी वजह से वो लोग तुमसे बहुत जल्द मिलना चाहते हैं। एडन बोलता है तो फिर मैं भी उन्हें कांटेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। तभी जीहुन भी एडन को कांग्रेस बोलता है, पर उसका चेहरा देखकर नहीं लग रहा था कि वो खुश है। एडन बोलता है आपका शुक्रिया। जिसके बाद अगले सीन में मिस निक्की, मिस जाजुन और एडन जे से मिलने जाते हैं। तभी मिस निक्की उन दोनों को इंट्रोड्यूस कराती है और एडन को देखकर जे बोलता है एडन तुम भूल गए क्या मुझे, मैंने तुम्हें कितना मिस किया, मैं जे। ये बोलकर जे एडन को गले लगा लेता है और बोलता है तुम्हें पता भी है मैंने तुम्हें कितना ढूंढा। एडन बोलता है एक मिनट, क्या मैं तुम्हें जानता हूँ? जे बोलता है यार मजाक मत करो, तुमने मुझे पहचाना नहीं क्या? एडन बोलता है माफ करना पर मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैं आपसे कहाँ मिला हूँ। पर तभी उसे रियलाइज हो जाता है कि जे वही लड़का है जिससे वो बचपन में प्यार कर बैठा था लड़की समझकर, इसीलिए वो बोलता है अच्छा तुम जे हो सैंटियागो से। मिस निक्की बोलती है तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? एडन बोलता है हाँ जे मेरा बहुत अच्छा दोस्त था जब मैं अमेरिका में था। जिसके बाद जे और एडन अकेले में लंच पे जाते हैं और बहुत सारी बातें करते हैं। तभी जे बोलता है मैं कोरिया में बहुत लंबे समय तक रुकने वाला हूँ, इसीलिए मैं ज्यादा से ज्यादा समय तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। एडन बोलता है ठीक है, मुझे जब भी मौका मिलेगा मैं तुमसे मिलने चला आऊंगा। जे बोलता है अरे अब हमने तो तुम्हें अपने ड्रामा में कास्ट कर लिया है, अब तो हमारा मिलना चलता रहेगा। एडन बोलता है तुमने मुझे पहचाना कैसे? जे बोलता है जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था मैं तभी तुम्हें पहचान गया था। एडन बोलता है पर मैं अभी भी एक रुकी हूँ, अगर तुम हमारे बचपन की दोस्ती की वजह से मुझे अपने ड्रामा में कास्ट कर रहे हो तो ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ी परेशानी खड़ी कर सकता है। जे बोलता है ऐसा नहीं है, मैंने और कास्टिंग डायरेक्टर ने साथ मिलकर तुम्हें कास्ट करने का फैसला किया है क्योंकि हमें तुम्हें क्वालिटी और पोटेंशियल नजर आया। ये सुनकर एडन मुस्कुराकर बोलता है तो फिर ठीक है। जिसके बाद अगले सीन में जीहुन फ्रस्ट्रेट होकर प्रैक्टिस कर रहा होता है। तभी एडन उसके पास आता है और उसका चेहरा देखकर बोलता है कुछ हुआ है क्या, आपका मूड खराब लग रहा है? जीहुन बोलता है कुछ भी नहीं, वो बस अब तुम्हें अपने ड्रामा के लिए तैयारी करना होगा, इसलिए मुझे अब अकेले ही ना प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एडन बोलता है चाहे जो भी हो, मेरे लिए लॉयन हार्ट प्रोजेक्ट पहली प्रायोरिटी है। जीहुन बोलता है इसका मतलब तुम्हारे लिए हमारा रिलेशनशिप सिर्फ गे परफॉर्मेंस कॉन्सेप्ट के लिए था। एडन बोलता है मेरा मतलब वो नहीं था, मैं कहना ये चाहता था कि हमारा रिलेशनशिप मेरे लिए पहली प्रायोरिटी है। जीहुन बोलता है कुछ भी मत बोलो, अब तो तुम्हारा जे वापस भी आ गया है और वो तो तुम्हारा पहला प्यार भी है। एडन बोलता है वो तो सिर्फ एक गलत फहमी थी, वैसे भी दो लड़कों के बीच प्यार कैसे हो सकता है। ये सुनकर जीहुन निराशा के साथ बोलता है हाँ दो आदमियों के बीच प्यार कैसे हो सकता है।
तभी मिस निकी उन दोनों के पास आती हैं और बोलती हैं, एडन और जीहुन मुझे लगता है कि अब तुम दोनों को सोलो परफॉर्म करना चाहिए। जीहुन बोलता है, पर आप हमारा ग्रुप तोड़ना क्यों चाहती हैं? मिस डाजुन बोलती हैं, मेरा भी यही मानना है, हमें ग्रुप को नहीं तोड़ना चाहिए। जीहुन पहले से बहुत ज्यादा मेहनत कर रहा है और हमारे लॉयन हार्ट प्रोजेक्ट का इंटरनेशनल इन्फ्लुएंस भी बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। मिस निकी बोलती है, मैंने इन्हें हमेशा के लिए थोड़ी ना सेपरेट किया है, सिर्फ तब तक के लिए किया है जब तक एडन का ड्रामा चल रहा है। इससे एडन अच्छे से अपने ड्रामा पर फोकस कर पाएगा। एडन बोलता है, पर मिस निकी मैं दोनों एक्टिविटी साथ में मैनेज कर सकता हूँ और ड्रामा स्टूडियो का भी ऐसा कोई टर्म नहीं है कि मैं सिर्फ उनके साथ काम करूँ, इसीलिए मुझे नहीं लगता है कि आपको हमारा ग्रुप तोड़ना चाहिए। मिस निक्की थोड़े से रूड वॉइस में बोलती हैं, तुम्हें समझ भी आ रहा है तुम्हें जो ये मौका मिला है वो कितना बड़ा है, ये कोई मजाक नहीं चल रहा है, तुम सब संभाल लोगे। छोड़ो यार, मेरा काम था तुम्हें कहना, तुम्हें ही समझना होगा कि तुम्हारे लिए क्या बेस्ट है। और ये सभी बातें सुनकर जीहुन गुस्से में उठकर वहां से चला जाता है और उसके वहां से जाने के बाद मिस निक्की उनके जे और युनबिन के बीच हुई बात सोचने लगती हैं, जहां युनबिन बोलता है, मिस निक्की आपको तो पता ही है मेरा रिश्ता जीहुन के साथ कैसा है, ए जे तुम भी क्यों नहीं बताते मिस निक्की को कि तुम एडन के बारे में कैसा फील करते हो। ये सुनकर जे बोलता है, मिस निक्की मैं अभी भी एडन के लिए वैसा ही फील करता हूँ जैसा बचपन में करता था। और जे के ये बोलने के बाद युनबिन बोलता है, और इसीलिए अब हम दोनों अपने अपने प्यार को वापस पाने की कोशिश करेंगे और मिस निक्की आप भी हमारा साथ दीजिए, क्योंकि इसके बदले आपको जे की तरफ से बहुत सारा फेम और फॉर्च्यून मिलेगा और इसी तरह से एडन भी एक इंटरनेशनल स्टार बन जाएगा। और क्योंकि इस डील में मिस निक्की को फायदा दिख रहा था, इसीलिए मिस निक्की जीहुन और एडन को सेपरेट कर देती हैं। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि एडन जीहुन को मनाने जाता है और जीहुन बोलता है, ये सब मेरी ही गलती है, मैंने तुम्हें गलत समझ लिया था, अब से हमारा बिजनेस ओवर हो गया है, इसीलिए अब तुम्हें जबरदस्ती मेरे साथ रहने की कोई जरूरत नहीं है और अभी तक तुम्हें जो भी झेलना पड़ा है मेरे वजह से उसके लिए मुझे माफ कर देना। ये बोलकर जीहुन वहां से चला जाता है। तभी एडन के पास जे आता है और बोलता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। और ये बोलकर वो एडन को एक रेस्टोरेंट में ले जाता है। जिसके बाद अगले सीन में जीहुन एक बार में दिखाया जाता है जहां वो बहुत सारी शराब पी रहा होता है। तभी उसके पास युनबिन आता है और उसे एडन और जे की बचपन की फोटोज दिखाने लगता है और उन फोटोज को देखकर जीहुन बोलता है, तुम मुझे ये फोटोज क्यों दिखा रहे हो, मैं क्या करूं इन फोटोज का। युनबिन बोलता है, इन फोटोज को देखो और असलियत का सामना करो, मिस निकी ने जे के साथ डील कर ली है, अब उसके लिए लॉयन हार्ट प्रोजेक्ट कुछ भी नहीं है और इसका मतलब तुम एडन पर एक तरह से बोझ हो। ये सुनकर जीहुन गुस्से में युनबिन का कॉलर पकड़ लेता है और युनबिन अपना कॉलर छुड़ाकर बोलता है, जो सच है वो सच है, तुम अब कुछ भी नहीं कर सकते हो, इसीलिए मैं तुमसे बोल रहा हूँ तुम मेरे पास दोबारा आ जाओ और मेरे साथ एक दोस्त की तरह काम करो। पर जीहुन युनबिन की बातों पर ध्यान न देकर बहुत ज्यादा शराब पी रहा होता है, जिसकी वजह से उसे बहुत ज्यादा नशा हो जाता है। जिसके बाद वो नशे में बाहर से बाहर चला जाता है और उसके पीछे पीछे युनबिन भी बाहर से बाहर चला जाता है। और तभी बाहर के बाहर एडन भी जीहुन को पिक करने आता है और वहां आते ही वो युनबिन और जीहुन को किस करते हुए देखता है और ये देखकर उसे बहुत बुरा लगता है।
इसीलिए वो तुरंत वहां से भाग जाता है। पर तभी जीहुन युनबिन को धक्का देकर बोलता है, तुमने तो कहा कि हम सिर्फ दोस्त रहेंगे। युनबिन बोलता है, मुझे माफ कर दो, मुझे पिछली बातें याद आ गई, इसलिए मैंने तुम्हें किस कर दिया। वैसे हमने पहले साथ में बहुत मजे किए हैं ना। पर जीहुन उसे अवॉइड करके वहां से चला जाता है। और वहीं दूसरी ओर एडन रास्ते पर चलते चलते अपने और जीहुन के रिश्ते के बारे में सोच रहा होता है और वो जितना इसके बारे में सोच रहा था उसे उतना ही बुरा लग रहा था। जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि जे सैड होकर बैठा होता है क्योंकि उसने एडन को प्रपोज किया था, पर एडन ने उसके प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। और जब जे प्रपोजल के बारे में सोच ही रहा था तभी एडन उसके पास आता है सैड होकर और उसे देखकर जे बोलता है, मैं कल घर वापस अमेरिका जा रहा हूँ और वहां मैं थोड़ा बिजी रहूंगा, इसलिए मैं तुमसे बात नहीं कर पाऊंगा। एडन बोलता है, कोई बात नहीं। ये बोलकर वो बहुत ज्यादा शराब पीने लगता है। इसलिए जे उसे देखकर बोलता है, तुम कुछ परेशानी में हो क्या, तुम मुझे बता सकते हो। एडन बोलता है, मुझे उस बारे में बात करने से डर लग रहा है। जे बोलता है, जो भी तुम्हारे दिल में है बोल दो, इससे तुम्हारे दिल का बोझ ही हल्का होगा। ये सुनकर एडन बोलता है, तुम जीहुन को तो जानते हो ना? जे बोलता है, हाँ वो एक अच्छा लड़का है। एडन बोलता है, मैंने उसके लिए फील करना शुरू कर दिया था क्योंकि वो हमेशा मेरा ख्याल रखता था और यही कारण है कि मुझे उससे बहुत गहरा प्यार हो गया, पर पता नहीं कैसे मैंने उसे बहुत ज्यादा हर्ट कर दिया, इसीलिए उसने मुझसे गुस्से में कहा कि तुम अब मेरे ज्यादा करीब मत आओ क्योंकि अब हमारा रिलेशनशिप खत्म हो गया है। ये सब सुनकर जे और भी ज्यादा सैड हो जाता है, पर वो एडन से बोलता है, क्या तुमने जीहुन को बताया कि तुम उसे पसंद करते हो? एडन बोलता है, नहीं। जे बोलता है, तो इंतजार किसका कर रहे हो, जाके उससे कन्फेस करो जिस तरह मैंने तुमसे बोला था, क्योंकि तुम्हें भी पता है जीहुन भी तुम्हारे लिए वैसा ही फील करता है जैसा तुम उसके लिए फील करते हो, इसीलिए थोड़ी हिम्मत जुटाओ और उससे जाकर कह दो कि तुम उससे प्यार करते हो। एडन बोलता है, तुम सही बोल रहे हो, मुझे ऐसा ही करना चाहिए। जिसके बाद अगले सीन में हमें जीहुन और युनबिन जीहुन के घर पर दिखाए जाते हैं और वहाँ युनबिन जबरदस्ती जीहुन के क्लोज आने की कोशिश कर रहा था, पर जीहुन गुस्से में बोलता है, तुम चाहे जो कर लो, मैं अब दोबारा तुम्हारे साथ काम नहीं करूंगा, इसलिए मुझे अकेला छोड़ दो। ये सुनकर युनबिन वहां से जाने लगता है। तभी वो स्क्रीन में देखता है कि जीहुन से मिलने एडन आया होता है, इसीलिए वो जल्दी से स्क्रीन बंद कर देता है और जीहुन को बिना बताए एडन से बात करने चला जाता है। और युनबिन को देखकर एडन बोलता है, सीनियर आप यहाँ क्या कर रहे हैं? युनबिन बोलता है, तुम्हें दिख नहीं रहा है क्या, मैं और जीहुन दोबारा साथ आ गए हैं। एडन बोलता है, आप झूठ बोल रहे हैं। ये बोलकर वो जीहुन के कमरे में जाने की कोशिश करता है, पर युनबिन उसे रोक कर बोलता है, मैं अभी भी जीहुन से प्यार करता हूँ और इसीलिए वो अब तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहता है और यही कारण है कि वो तुमसे मिलने भी नहीं आया। एडन बोलता है, मैं जीहुन से खुद ही पूछ लेता हूँ वो क्या चाहता है। ये बोलकर एडन दोबारा अंदर जाने की कोशिश करने लगता है, पर युनबिन दोबारा उसे रोक कर बोलता है, तुम्हें समझ नहीं आ रहा है क्या, जीहुन अभी थोड़ा कंफ्यूज है और वैसे भी आज नहीं तो कल सबको पता ही चल जाएगा कि तुम्हारा ये जो रिश्ता है वो सिर्फ बिजनेस के लिए है, तो दिखावा क्यों कर रहे हो। एडन बोलता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता है, जिसे जो सोचना है वो सोचे, मुझे बस जीहुन से मिलना है। ये बोलकर वो दोबारा अंदर जाने की कोशिश करता है, पर युनबिन उसे दोबारा रोकने लगता है, जिसके वजह से उन दोनों के बीच हाथापाई होने लगती है। तभी हम देखते हैं कि युनबिन और एडन के बीच की ये सभी बातें जीहुन भी सुन रहा होता है। जिसके बाद अगले सीन में जीहुन एडन के साथ अपने आखिरी परफॉर्मेंस के लिए तैयारी कर रहा होता है। तभी एडन जीहुन से बोलता है, ब्रो असलियत में आप मेरे बारे में क्या सोचते हैं? जो भी समय और खूबसूरत लम्हे हमने साथ में बिताया, क्या वो सिर्फ बिजनेस था? क्योंकि मेरे लिए तो वो सब बिजनेस नहीं था। मैं तो आपको तब से पसंद करने लगा था जब से मैंने आपको पहली बार देखा, और तब से लेकर अभी तक मेरी फीलिंग्स आपको लेकर जरा सी भी नहीं बदली है। और इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मैं आपसे प्यार करता हूँ, आई लव यू। ये सुनकर जीहुन भी धीमे से बोलता है आई लव यू। ये सुनकर एडन बोलता है आपने अभी क्या कहा? जीहुन बोलता है मैंने कहा मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। ये बोलने के बाद वो दोनों किस करते हैं और जाकर स्टेज पर परफॉर्म करते हैं और यहीं पर यह ड्रामा खत्म होती है।